सभी साथियों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज 6 सितंबर के जनसत्ता विश्लेषण में। आइए शुरू करते हैं आज का जनसत्ता विश्लेषण बिना किसी देरी के। प्रथम पृष्ठ पे हमारे सामने आज एक सेबी को लेकर खबर आई है। सेबी कर्मियों का प्रदर्शन, बूच का मांगा इस्तीफा। पूंजी बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति एवं विनियामक बोर्ड के कर्मचारियों ने एक समूह ने गुरुवार को मुंबई स्थित सेबी मुख्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। कर्मचारियों ने सेबी की ओर से जारी उस प्रेस वक्तव्य पर आपत्ति जताई जिसमें वित्त मंत्रालय को लिखे गए उनके पिछले पत्र को गैर पेशेवर करार दिया गया था। गुरुवार को करीब दो घंटे तक चले विरोध प्रदर्शन में लगभग 200 कर्मचारियों ने हिस्सा लिया। इस विरोध प्रदर्शन में जिसमें कर्मचारियों ने प्रेस विज्ञप्ति को तुरंत वापस लेने और सेबी की अध्यक्ष माधवी पुरी बूच के इस्तीफे की मांग की है। साथियों, असल में इन पर आरोप लगाए गए हैं कि माधवी पुरी बूच अपने आ, काम सही से नहीं करती हैं और ऑफिस में बहुत तनाव का माहौल बना के रखती हैं। वहीं पे इनके ऊपर हाल ही में आरोप लगाए गए थे कि वो आईसीआईसीआई बैंक से भी तनख्वाह ले रही थी पेंशन के रूप में, और जो कि किसी भी कर्मचारी के नियम के विरुद्ध होता है। तो बहुत भारी मात्रा में वित्त जगत में इस चीज़ का विरोध हो रहा है कि इतने आरोप लगाने के बाद भी माधवी पुरी बूच को क्यों हटाया नहीं गया अभी तक। हटाना दूर की बात है, इन पर जांच क्यों नहीं हुई है, जांच तक नहीं हुई है वित्त मंत्रालय द्वारा की गई जांच। आगे बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय खबरों में। भारत सिंगापुर चार समझौतों पर दस्तखत, स्वास्थ्य सेवा, कौशल विकास व सेमीकंडक्टर क्षेत्र में सहयोग पर जोर। देखते हैं भारत और सिंगापुर से क्या हमको फ़ायदा रहेगा समझौते से। इसके अलावा पंजाब सरकार ने वैट बढ़ाया है, महंगा होगा वाहन ईंधन, पंजाब में पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने वाले हैं। और पश्चिम बंगाल में जो अभी एंटी रेप लॉ लाया था, अपराजिता विधेयक, जिसमें रेप को दंडात्मक कार्रवाई जैसी प्रावधान दिए गए हैं, कड़े प्रावधान दिए गए हैं। इसको लेके पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सी वी आनंद बोस ने हाल ही में पारित बलात्कार रोधी अपराजित विधेयक को लेकर दावा किया है कि उन्हें इसकी तकनीकी रिपोर्ट नहीं भेजी गई है, जबकि मंजूरी के लिए तकनीकी रिपोर्ट ज़रूरी होती है। तो देखते हैं राज्यपाल साहब इसमें क्या निर्णय लेते हैं। इसके अलावा प्रदूषण की अगर हम बात करें तो देश के सबसे सर्वाधिक प्रदूषित सौ शहरों में हरियाणा के पंद्रह शहर हैं। प्रदूषण बहुत ही भारी मात्रा में हमने कल के पहले वाले लेख में भी कवर करा था ये प्रदूषण कैसे जानलेवा है। हरियाणा की हवा में सांस लेना मुश्किल हो गया है। देश के सौ शहरों में हरियाणा के पंद्रह शहरों में सबसे ज़्यादा प्रदूषण पाया गया है। जानकारों के अनुसार यह स्थिति लोगों के रहने के लिए उचित नहीं है।
भारत के राष्ट्रीय परिवेश वायु गुणवत्ता मानक के अनुसार पीएम 2.5 और पीएम 10 की वार्षिक स्तर की सुरक्षित सीमा क्रमांक चार माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर और साठ माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर है। हालाँकि ये सीमाएँ विश्व स्वास्थ्य संगठन की 2021 दिशा निर्देशों में बहुत अधिक है। मतलब फ़िलहाल प्रदूषण का बहुत ही समस्या है। फरीदाबाद में गुड़गांव का भी नाम आया था और कई अन्य शहरों में भी। सरकार को समय रहते प्रदूषण कम करने का प्रयास करना चाहिए, हर संभव तरीका हो। और पूजा खेड़कर के मामले में, पूजा खेड़कर यूपीएससी में तहलका मचाया था। उन्होंने कहा है कि मैं एम्स में अपनी विकलांगता की जांच कराने को तैयार हूँ। अब पूजा खेड़कर जी बहुत मजबूती के साथ खड़ी दिख रही हैं। हालांकि इन पर जाली प्रमाण पत्रों का आरोप लगाया गया था, मगर जिस हिसाब से इनको डील करा जा रहा है, हमें तो सरकार पर ही संदेह हो रहा है कि इतना सब कुछ करने के बाद भी सरकार ने कोई भी कड़ा एक्शन नहीं लिया है। फिलहाल हम अपने संपादकीय पे टिके रहेंगे और आज का कल्प मेधा में शुरुआत है। जो अपनी रोटी दूसरों के साथ बांट कर खाता है उसे भूखे की बीमारी नहीं होती, भूख की बीमारी नहीं होती, तिरुवल्लूर जी ने कहा है। सही बात है, मिल बांट के रहना चाहिए, मिल बांट के जीवन यापन करना चाहिए। और आज का लेख है कीटनाशकों से उपजती दुश्वारियाँ, और यह लेख लिखा है अमरपाल सिंह वर्मा जी द्वारा। खेती में कीटनाशकों का इस्तेमाल दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है। कोई फसल ऐसी नहीं है जिस पर कीट का प्रकोप नहीं होता, इसलिए कीटनाशकों का चलन बढ़ता गया है। मगर कीटनाशक कीटों पर नियंत्रण कम, समस्याएं ज़्यादा पैदा कर रहे हैं। कीटनाशक असल में जितना फ़ायदा कर रहे हैं उससे ज़्यादा का नुकसान कर रहे हैं। कीटनाशकों के दुष्प्रभाव से संबंधित हाल में आए एक अध्ययन बताने वाले हैं। इसमें कहा गया है कि कीटनाशकों के दुष्प्रभाव से जहां किसानों में तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग बढ़ रहे हैं, वहीं प्रतिरक्षा प्रणाली भी कमज़ोर हो रही है। किसानों में कैंसर का खतरा बढ़ रहा है। जिस प्रकार धूम्रपान से कैंसर होता है, उसी प्रकार कुछ कीटनाशकों से भी कैंसर होने का खतरा रहता है। अध्ययन के अनुसार उनसठ कीटनाशक सीधे तौर पर कैंसर के बढ़ते मामलों में संबंध पाए गए हैं। यह अध्ययन अमेरिका में रॉकी वेस्ट विश्वविद्यालय से जुड़े शोधकर्ताओं के नेतृत्व में किया गया है। पर इसे अमेरिका में होने के कारण खारिज नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें जिन मेथमाइल मेटाक्लोर एसीफोर टू टू फोर डी जैसे कीटनाशकों का जिक्र है, उनका हमारे देश में खरपतवार और कीटों के खात्मे के लिए खुलेआम इस्तेमाल किया जा रहा है। तो साथियों, ये भले ही अमेरिकी यूनिवर्सिटी ने अध्ययन करा है, जिसमें खुद अमेरिका के किसानों को भी घेरा है कि कितना उन्हें नुकसान उठाना पड़ा है इन कीटनाशकों के छिड़काव से। भले ही ये कीटनाशक का छिड़काव मशीन से करा जाता है फसलों पे, मगर मेरे साथियों हम इन्हेल भी तो करते हैं।
ठीक है, इनहेल भी तो करते हैं, उस वातावरण में रहते भी तो हैं। ये समस्या आ रही है कि किसान उसका इंटेक कर रहे हैं इनडायरेक्टली और बाद में उनका नर्वस सिस्टम प्रॉब्लम आ रही है और साथ में इम्यूनिटी भी कमज़ोर होती जा रही है। केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय की एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस सौ पचास इक्यावन में भारत में किसान केवल सात लाख टन रासायनिक उर्वरक इस्तेमाल करते थे। यह आंकड़ा अब तीन सौ पैंतीस लाख टन हो चुका है। साथियों, आप देख रहे हो कितना कितना परिवर्तन है। कहाँ हम उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचास इक्यावन में मात्र सात लाख टन यूज़ करते थे, सात लाख टन, और आज वर्तमान में यह आंकड़ा तीन सौ पैंतीस लाख टन तक पहुंच चुका है। क्योंकि पॉपुलेशन भी बढ़ी है, पहले जितनी पॉपुलेशन को खिलाना था आज उससे ज़्यादा पॉपुलेशन है और डिमांड भी बढ़ गई है। मगर ये हमारे लिए खतरे का संकेत है कि ये पेस्टिसाइड और कीटनाशक बिल्कुल भी स्वास्थ्य के लिए अच्छे नहीं माने जाते हैं। कीटनाशकों के इस्तेमाल के मामले में पंजाब सबसे अलग आगे है। राष्ट्रीय कृषि विज्ञान अकादमी का एक अध्ययन बताया गया है कि देश में सर्वाधिक 1250 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर कीटनाशक पंजाब में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इसके बाद 1100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर कीटनाशक हरियाणा में उपयोग होते हैं। कीटनाशकों के इस्तेमाल में कपास और धान जैसे उपजाने वाले तेलंगाना, आप पंजाब और हरियाणा के साथ होड़ करा, मतलब ये तेलंगाना है, पंजाब है, हरियाणा है, जितना ज़्यादा कीटनाशक का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने आप मुसीबत भी बुला रहे हैं। कीटनाशकों के अधिक इस्तेमाल से जैव विविधता प्रभावित हो रही है। मानव के साथ वन्य जीव, घरेलू पशु और पक्षी भी इसके दुष्प्रभाव झेलने पर मजबूर हैं। अनेक अध्ययनों के से जाहिर है कि कीटनाशकों से भूजल प्रदूषित हो रहा है। इस वजह से परागण का प्राकृतिक जरिया बाधित भी हो रहा है। इस प्रकार कीटनाशकों का बढ़ता इस्तेमाल हमारे लिए लगातार ना जाने कितनी समस्याएं पैदा कर रहा है। अगर हम जल्द नहीं चेते तो भविष्य में यही समस्या और बढ़ेगी। हमें धीरे धीरे रासायनिक खेती छोड़कर प्राकृतिक खेती की ओर लौटना ही होगा। किसानों की खेती में रासायनिक कीटनाशकों की जगह जैविक और प्राकृतिक कीटनाशकों का उपयोग बढ़ाना होगा। लोगों को स्थानीय और जैविक कृषि उत्पादों को प्राथमिकता देनी चाहिए। देखिए साथियों, organic farming is the solution. प्राकृतिक खेती करेंगे अपन ठीक रहेंगे, पर्यावरण ठीक रहेगा, इसके अलावा कोई कोई और नहीं है सॉल्यूशन। अगला लेख है मनमानी के विरुद्ध, ये उत्तराखंड को लेकर है। हाल ही में राजाजी नेशनल पार्क के निदेशक चर्चा में रहे और सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगा दी थी। मुद्दा क्या था, पढ़ते हैं। इस तरह के मामले अक्सर उठते रहे हैं कि सरकार सरकारें दागी अफसरों के खिलाफ उचित कार्रवाई करने के बजाय इसकी अनदेखी करती है। कई बार आरोपी अधिकारी की तैनाती उसके पसंद के पद पर भी कर देते हैं, कर दी जाती है। मतलब आरोपी अधिकारी की तैनाती जहां वो चाहता है वहां कर दे रहे हैं।
यह प्रक्रा ये प्रकारांतर से उस बचाने का या पुरस्कृत करने ऐसा ही रहा है, जिसे सरकार अपने अधिकार क्षेत्र में मानती है। जबकि इस तरह की रुख को न केवल नियमों के विरुद्ध माना जाता है, बल्कि ये मनमानी भी है, जिससे सबसे ज़्यादा लोकतांत्रिक व्यवस्था और मूल्यों को नुकसान पहुँचता है। उत्तराखंड के एक मामले में सुनवाई करते हुए बुधवार को सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी ही मनमानी रवैया के खिलाफ तीखी टिप्पणी की है और इसके एक तरह से लोकतांत्रिक, लोकतंत्र के विरुद्ध बताया है। असल में एक आईएफएस अधिकारी थे, भारतीय वन सेवा यानी आईएफएस के एक अधिकारी को उत्तराखंड के राजाजी टाइगर रिजर्व का निदेशक बनाए जाने पर सर्वोच्च न्यायालय ने तीखी नाराजगी जताई और राज्य के मुख्यमंत्री को सख्त फटकार लगाई। अदालत ने साफ कहा है कि जिस अफसर को पेड़ों की गैरकानूनी तरीके से कटाई के मामले में जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व से हटाया गया था, उसे रिजर्व का निदेशक क्यों बना दिया गया। हैरानी की बात यह है कि जिस अधिकारी पर किसी भी रूप में कानून के विरुद्ध आचरण का आरोप लगा हो, उसके खिलाफ विधिक कार्रवाई सुनिश्चित करने के बजाय प्रक्रिया के तहत आरोप मुक्त होने से पहले ही फिर से उसे निदेशक जैसे पद पर तैनात कर दी जाती है। कम से कम इंक्वायरी तो पूरे होने देते, कम से कम इंक्वायरी पूरी होने देते, निर्दोष साबित होने देते या आरोपी साबित होने देते। जाहिर है कि ये अपना दायित्व और अधिकार की सीमा पर कोई गौर नहीं करने की एक उदाहरण है। असल में मुख्यमंत्री जी ने सारे नियमों को लांघ कर ये नियुक्ति करी। भ्रष्टाचार या अन्य अनियमितताओं के आरोप की वजह से कार्रवाई के दायरे में आने के बाद भी दागी अफसरों की ओर से आंखें मूंद रखना या प्रकारांतर में से उसे राहत पहुंचाने या पुरस्कृत करने को सरकारों और ख़ासतौर पर शीर्ष पद पर बैठे व्यक्ति ने मानो अपना अधिकार मान लिया है। कम से कम इस बात का इंतजार भी नहीं किया जाता कि अगर किसी अधिकारी पर अनियमितता के आरोप लगे हैं तो उसके खिलाफ विभागीय जांच या कानूनी प्रक्रिया पूरी हो जाए। इस तरह का रवैया किसी ऐसी व्यवस्था में ही आम हो सकता है जहां एक व्यक्ति की मर्जी से सरकार और समूचा तंत्र चलता हो। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, यह कोई राजशाही थोड़ी है, आपका मन करा आपने बना दिया। कानून है, लोकतंत्र है, नियम प्रक्रिया है। अधिकारी की जांच कराइए, अगर निर्दोष साबित हो जाता है तो छोड़ दीजिए, आप कहीं नियुक्त करिए, आप उसे प्रधानमंत्री बना दीजिए, मुख्यमंत्री बना दीजिए। ये थोड़ी कि आप जानते हैं कि उन पर मुकदमा चल रहा है, उन पर आरोप लगाए गए हैं और आपने उसी के बीच में उनको निदेशक बना दिया जो ऑलरेडी आरोपी है। कथनी बनाम करनी अगला लेख है, ये लेख आप पढ़िएगा, मैं इस पर नहीं जाऊंगा, राजनीतिक लेख है। अंतर्राष्ट्रीय खबरों में अभी चाइना में बहुत बड़ा मीटिंग हुआ है। अफ्रीकन कंट्रीज़ के लीडर्स को बुलाकर चाइना में बहुत बड़ा मीटिंग हुआ है बिज़नेस, व्यापार व्यापार को बढ़ाने के लिए। तो ये भी हमारे लिए एक चिंता का विषय है। चिंता तो नहीं है, मगर एक देखने का विषय है कि एशिया की जियो पॉलिटिक्स में चाइना भी हमेशा एक्टिव रहा ही है, मगर अब और ध्यान दे रहा है। खेल जगत में हमारे सामने देखते हैं मेडल टैली पैरालंपिक्स की क्या है। मेडल टैलिक्स में पच्चीस मेडल हमारे भारत के नाम हो चुके हैं और चाइना के एक सौ तिरसठ मेडल हैं और अमेरिका के सतहत्तर मेडल हैं। इसी के साथ साथ आज के लिए रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। बाकी जो भी करंट अफेयर्स यहाँ पर डिस्कस नहीं कर पाए हैं, हम वेबसाइट पर डाल देंगे। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, एक बार ज़रूर विजिट करिएगा। Thanks for giving a precious time and have a very very nice day.